हलो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक देशी उपाय जिससे कि आप अपने डायबिटीज को ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं एक ऐसी बिमारी जो हमारे देश के आज की 7-8 करोड जनता को अपने कबजे में कर चुकी है हमारे देश के लगबग 7- आठ करोड लोग जो हैं वो डायबिटीज के शिकार हो चुके हैं ये एक ऐसी प्रॉब्लम है एक ऐसी क्रॉनिक डिजीज है जो की हमारी खुद की ही बाडी में बहुत सारे चेंजिस की बज़ा से होती है और इसके काफी सारे रीजन्स भी हो सकते हैं पटिकुलर रीजन्स इतना जरूर है कि डायबिटीज की वज़े से आपकी जो लाइफ स्टाइल आपका जो स्वाद बेस्वाद हो चुका है आपको लगातार इंसुलिन लेना पड़ता है उससे आपको अजादे मिल सकती है आपके डायबिटीज बहुत हद तक कंट्रोल हो सकती है आज मैं जो अपने खानपान पे ध्यान नहीं देते बहुत सदा नेटा या जंक फूड अपने डायट में इंप्लूट करते हैं healthy खाना नहीं खाते हैं unhealthy डायट लेते हैं या फिर हम मोटापे के शिकार है बहुत कम पानी पीने की वज़े से exercise ना करने की वज़े से और हमेशा आलस की त करने के लिए डाइबटीज की वजह से हमारा ना से ब्लड शुगर लेवल इंक्रीज हो जाता है बलकि केड़नी नर्स अधर बॉड़ी पार्ट्स पे बहुत ज़ादा प्रॉब्लम आती है हमें बहुत ज़ादा हेडेक और हमेशा इडीलापन फील होता है और आगे चरकर डा टाइम तक एक अच्छा हेल्दी जीवन जी सकें तो ऐसे में हमें क्या करना है डाइबटीज तब होती है जब बॉड़ी में इंसुलिन की जो मात्रा है वो बहुत ज़ादा कम हो जाती है तो अगर आप भी डाइबटीज के शिकार हैं और आपकी बॉड़ी में इंसुलिन क की मातरा कम हो रही है तो चलिए आजी काड़ा बनाते हैं सबसे पहले पैन में लिया एक लास पानी साथ में कुछ ही चीजे डाल रही हो एक चमच मेथी दाना ले रही हो थोड़ी सी इस तरह से टुकड़े डाल चीनी के आपको लेने है एक छोटा सा आधा एक इंच का इंक्रीज करेंगी इंसुलिन एक ऐसी चीज जो कि हमारे पैंक्रियास में बनता है तो जब डाबिटीज होता है तब इंसुलिन की मातरा बॉड़ी में कम बनने लगती है तो अगर हम डेली इस तरह से यह जो मैं आज आज आपके सब काड़ा शेयर कर रही हूं जिन में सार बहुत हद तक कंट्रोल हो सकती है असासी चीजे हैं हमारे घर में हमेशा अवेलिबल है और हमेशा मिल जाएंगी लेकिन इस तरह से जब यह आपका काड़ा उबल जाए और थोड़ा रूम टेमरेचर पे आ जाए तो आप इसको चान लीजिए और आपका इस तरह से काड़ रेडी हो चाएगा इस काड़े को सुबह खाली पेट आपको लेना है आपको भर पूर मात्रा में पानी पीना है जितना हो सके अपने डाइट में पानी को जादा कीजिए बैट कर पानी पिया करें और अपने डाइट से जंग फूड को अवाइड करके हेल्दी डाइट की प्रोसीड करें बहुत से healthy options है diabetic patients के लिए जिने उन्हें खाना चाहिए और जो उनकी सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं अगर आप भी regular इस काड़े को अपनी routine में include कर लेते हैं तो मैं यह नहीं कहूंगी कि diabetes आपकी पूरी तरह से जड़ से खतम हो जाएगी हां लेकिन ज diabetes की बज़र से other issues हो रही है body में वो control हो जाएगे आपका lifestyle थोड़ा सा बदलिये थोड़ा सा अपनी healthy lifestyle को follow करें और इस काड़े को लेना शुरू करें तो आपकी blood sugar level बहुत हद तक control में आएगा insulin का level जो है naturally बढ़ जाएगा और insulin injections नहीं लेने पड़ेंगे तो इस काड़ा को try कीचिए और स्वस्थ रहिए चलिए फिर मिलती हूं किसी और बहतरीन वीडियो के साथ बाई बाई